नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaurav Junction में। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों से प्रॉमिस किया है कि इस चैनल पे लगातार Navy Tradesman के आप लोगों के पास जो जो क्वेश्चंस हैं आप लोग पुट करते रहिए। मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप लोगों को उसका जवाब मैं दे दूं। कल भी मैंने आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चंस का रिप्लाई दिया, परसों आप लोगों के लाइव आके आप लोगों की समस्याओं का समाधान किया। आज फिर आप लोगों के सवालों को लिया है और आप लोगों की समस्याओं का समाधान यहाँ पर करने की सोची है। सबसे पहला सवाल मैंने जो थंबनेल पे लिखा है S C S T O B C को लेकर, कुछ बच्चों ने बोला कि सर जी हमारा स्टेट का सर्टिफिकेट है, क्या हम वो लगाकर एज का रिलैक्सेशन ले सकते हैं? देखो भाई, यहाँ पर आप लोगों का सेंट्रल का सर्टिफिकेट लगेगा, अगर आप स्टेट का लगाओगे तो डीवी के टाइम पर आप लोगों को दिक्कत हो जाएगी। आशा करता हूँ एक शब्द में यह पॉइंट आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। जो बच्चे ऐसे हैं जिनके पास स्टेट का सर्टिफिकेट है अपनी कास्ट का, सेंट्रल का नहीं है, वो बच्चे यूआर कैटेगरी में फॉर्म डालिए। इसके बाद एक और क्वेश्चन मेरे पास आया था कि सर जी हमारा ओबीसी जो है वो है तो सेंट्रल का, लेकिन हमारा जो है एनसीएल नहीं है, क्या हमारा जो है यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा? तो भाई आप यूआर में जाके फॉर्म को अप्लाई करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आते हैं फॉर्म पर। कुछ बच्चों ने बोला कि सर जी हमने दो ट्रेड से तीन ट्रेड से आईटीआई किया है, क्या हम डबल फॉर्म डाल सकते हैं? हाँ जी, आप लोग डबल फॉर्म डाल सकते हैं। आप, मैं तो रिकमेंड करूंगा आप डालिए भी, क्योंकि हो सकता है कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है अलग-अलग डेज़ पर हो जाए और आप लोगों को उसका फ़ायदा देखने को मिल जाए। अगर ऐसा होता है तो आप लोगों की जो है उसका फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, तो ये पॉइंट क्लियर हो गया। इन केस अगर सेम डे पे एग्ज़ाम होता है, एक ही दिन एग्ज़ाम होता है, तो एक एग्ज़ाम तो आप लोगों को देने को मिलेगा, तो आप लोग चूज़ कर लेना। अगर अलग-अलग डे पे आप लोगों का एग्ज़ाम होता है तो अलग-अलग डेज़ पर जो है आप लोग एग्ज़ाम दे सकते हैं। एक देने के बाद आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोगों को दूसरे में किस तरीके से आगे बढ़ना है। फॉर्म आपका रिजेक्ट नहीं होगा। कहीं आप सोचें कि आप लोगों का फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, दोनों नोटिफिकेशन में साफ-साफ मेंशन्ड है कि आप लोग दो फॉर्म फिल कर सकते हैं। कुछ बच्चों ने बोला कि सर जी दो अलग-अलग ईमेल आईडी से फिल करें। आप वहाँ पर देखेंगे तो ईमेल आईडी से लॉगिन करने के बाद अंदर ही आप लोगों को अप्लाई करने का ऑप्शन दिख जाएगा, दूसरा फॉर्म भी। ठीक है, उसके बाद तीसरा जो सवाल है वो है एग्ज़ाम सेंटर को लेकर। तो एग्ज़ाम सेंटर कुछ बच्चे अभी एंड पेज पे पहुँचे नहीं है फॉर्म के, तो आपके जो एग्ज़ाम सेंटर है पच्चीस तीस सेंटर्स इन्होंने दे रखे हैं। सिर्फ ऐसा नहीं है कि मुंबई में आपका एग्ज़ाम होगा, मल्टीपल बिहार, पंजाब, गुजरात, दिल्ली, हर जगह पे I think इन्होंने मोस्टली जो है सिटीज़ आप लोगों को दे रखी है। आप लोग फॉर्म फिल करेंगे तो आपको सिटीज़ दिख जाएगी। तीन सिटीज़ चूज़ करने का आपके पास ऑप्शन है। ये चीज़ मैंने आपको कल भी बताई थी। अब कुछ सवाल है मटीरियल से related. Study material Navy Tradesman का आपने ले लिया है।
कुछ बच्चों के बहुत अच्छे फीडबैक आए हैं। Thank you so much for your valuable feedback. अगर आपने अभी तक नहीं लिया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाकर ले सकते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। बाकी कुछ बच्चों ने बोला कि सर जी टेस्ट सीरीज़ भी डाल दीजिए। टेस्ट सीरीज़ इतनी जल्दी दे के क्या करोगे, पहले आप लोग कंटेंट से रीड कीजिए, जो कंटेंट वहाँ पे दे रखा है आपको कुछ एक्स्ट्रा पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं बाद में इसका प्राइस बढ़ाऊंगा। अभी जो बच्चा ले सकता है उसको इसी कॉस्ट में ही टेस्ट सीरीज़ उसी पार्ट में डाल के कोर्स के मिल जाएगी, उसको कुछ एक्स्ट्रा पे नहीं करना पड़ेगा। बाकी जो बाद में लेंगे उनके लिए हो सकता है कि कॉस्ट थोड़ी बढ़ जाए, तो आप लोग पहले से एक्वायर करके रख सकते हैं। और हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज अकॉर्डिंगली देख के लेना, सो that आप लोगों को किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप लोग संतुष्ट होंगे। बाकी कोई दिक्कत आती है तो कमेंट बॉक्स में आप लोग अभी भी मेंशन कर सकते हैं। एक और वीडियो बना के आप लोगों की समस्या का समाधान कर दूंगा। इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक आप लोग इसका फॉर्म फिल कर लेना। Thank you.